तो भाई देखें रिव्यू लेते हैं हमने देखें विनवर्ड स्टार्ट किया MS Office को क्या है बेटा गेट बन कर दो ताके न यह रोश्णी आपको कम न ठीके MS Office का हमने आवास किया था MS Office में हमने ठीके यह सीका था कि MS Office को जो पहला सोफ्टर है वो क्या MS Word है ठीके MS Word कहाँ बेटा होता है सिफ अला बताओ कोई भी फाईयर डोकुमेंट बनाने के लिए मिसाल के तौरपर ठीक हो गया गुड हो गया सीवी होगी स्कूल के पेपर हो गया अप्लिकेशन हो गया लेटर हो गया नोट्स हो गया य आपके हमें स्वर्ड का इसमाल करते हैं ठीक है यहां दक बास समझा रही है अच्छा उसके बाद देखें हमने इसको खोलने के दो तरीकी काड़ सीखिते पहला तरीकी काड़ क्या था कि आप इस टार्ट बटन पर जाएंगे और जाने के बाद यहां पर क्या लिखेंगे और देखेंगे डीट हैक आपको रहे अब लिखेंगे जोरगा लिखेंगे डीखेंगे तो डीट आपके बास आजाएगा है वाला बटन इस ब्रेस करके रागने है और आपने आपर लिखना है win word क्या लिखना है win word आप लिखेंग और enter कर देंगे ठीक है और आपने दोबारा enter करना है तो ये blank document आपका open हो जाएगा यह अंदर कोई मसला पिर आपने देखा था कि बाई जब जैसे ये window खुलती है और नीचे ये आपको tapes नज़र आ रहे है और ये जो white area नज़र आ रहे है जिसमें बहुत सारे option आपको नज़र आ रहे है ये सारे के सारे मिलके क्या बनाते है ribbon बनाते है इसको हम क्या करते है ribbon बनाते है अच्छे यहां पर जord है और और आपो नगिंसेज्पों के जल्पी के फिर आपके अरप note किस शोने करें शॉल करते हैं किसी को झाले होता है प्लिएili यह झाले होता है जुछ उतिस को काने एक सब्कोंत लिद अचाए था उć watermark को यहाँ पर aid कर दे तो मैं right click करता हूँ और add to click access toolbar पर click करता हूँ देखो watermark मेरा यहाँ पर आ जाएगा बास समझा रही है आप मिसाल के तो पर जैसे आप word को open करेंगे ना default automatically आप home टेप पे मुझूद होंगे तो आपको यहाँ पर design tape पर आना पड़ेगा फिर आपको watermark डूड़ना पड़ेगा फिर click करना पड़ेगा इससे अच्छे क्या है आप इसको quick access toolbar में लगा दो अब आपको वावर जाने की जरूरत नहीं डायक्ट आपने आपके click करना है और automatically को नाम जहन में बिठाना है ठीक है कि देखना है कौन सा option है तो आपने क्या करना है click को लेकर जाएं बस जैस्ट आप click को लेकर जाएंगे automatically word उसका नाम आपको बता देगा क्या नाम है और साथ में shortcut की भी बताएगा आपको देखो बोल्ड पे मैं लेकर जा रहूँ ना तो बोल्ड पे मुझे बता रहे है इस option का नाम बोल्ड है और इसकी shortcut की control प्लैस भी मिसाल कि तो आपने कोई text लिखा ठीक है आपने text लिखा और आपने इसको select किया select करने के पाद एक तरीका बोल्ड करने का क्या है च Obrig दो या कंट्रोल भी दबादो कंट्रोल भी दबाऊंगा तब भी बोल्ड हो जाएगा और यहाँ पर आके बोल्ड पे क्लिक करूँगा तब हो जाएगा ठीक है está during करने के तो जह जाओ और control हूं इस में क्या जाएगी वेरी गुडूट। इसकं कहते हैं। स्छेक्सक कहते हैं। क्योंकि देखो आप बेक साइट पर आदेने हैं। यह तो इसका फॉरंट है। जब आप उसको Şu Kin siempre on recherches इसकं भी आपकंड सुन इया। तो आपका। पुरानी फाइल आपकी बंद बेटर नहीं होगी ठीक है तो यहां से न्यू फाइल आप क्रिएट कर सकते हैं अच्छा भई हाँ बई मजीद साब बताएं अपन से क्या होता है अपन अप्शन क्या करता है न्यू फाइल तो खोल ली ना न्यू से उपन क्या करेगा फोल्डर खोलेगा हाँ बई जास बई बताएं क्या होगा फोल्डर वेरी गुड उपन से क्या होता है आप अपनी वर्ड की पहले से बनीवी फाइल को उपन कर सकते हैं ठीक है विसाल की तो पर आप उपन पर गए तो पहले से वर्ड की जो फाइल ने आपके बनी वी ना आपके कम्प्यूटर में आप उनको उपन कर सकते हैं जैसे आपने कोई CV में एडिट करना है तो CV को आप यहां से उपन कर सकते हैं ठीक है जहां पर भी आपकी फाइल वो मुझूद होगी तो देखें ये फाइल मेंघ मुझूद हैं मैं इसकょ क्या करता हूं किलिक करकर ओपन करता हूं तो ये फाइल मेरी ओप्बन होगी ऐटमेंडिकली ठीक हो गया उसके बाद देखें हमारे पास तीकली option क्या है, save का, save से आप जानते हैen, save हो जाता है save एसे क्या होता है, duplicate create होता है, very good अची देखो इसमें आप नी बात आईगी सिरोश जैसे मैनने इसको save किया, save करन 연 के बाद मैंने location दिया, इसके duplicate कहां create कर हूँ, जैसे यहाँ पर create कर रहरा हूँ, मैं इसको सेफ किया और लेगा इसकी डुब्लिकेट क्रियेट हो गई अब पिछली फाइल बंद हो जाएगी अटोमेटिकली इसका फाइदा क्या होता है जैसे आप डुब्लिकेट क्रियेट करते हैं कोई नया आप कमांड इस्तेमाल करना चाहर है कोई नया उप्शन इस्तेमाल करना चाहर हो आपको डर है कि भाई मेरी जो फाइल बनीवी वह खराब हो जाएगी तो आप क्या करोगे उसको डुब्लिकेट करकी काम करोगे और नई फाइल आपके सामने उसकी डुब्लिकेट कुल जाएगी आपके औरिजनल फाइल आपकी खराब नहीं हुई उसका प्रिंट डीटेल में पढ़ा था प्रिंट करते हैं जितनी कोपी जापको चाहिए होती है अब बात अचाहिए हमने ओम पड़ा होमे कलिप यह सारा का सारा पढ़ लिया कट कोपी पेस सब कुछ पढ़ लिया ठीक है और इसमें एक important option मैंने आपको बताया था वो क्या था format painter वाला था अब मिसाल के दूपर देखे मैं इसको select करता हूँ इसका मैं font size क्या करता हूँ बड़ा कर देता हूँ इसको bold कर देता हूँ इसका मैं font color change कर देता हूँ ठीक है like for example इसको मैं yellow कर देता हूँ ठीक है अब मुझे पता है format painter क्या काम करता है बड़ा दानिश तुम बता हूँ दानिश नाम है नहीं तुम्हारा बता हूँ आप लोगों नहीं लिए हाँ बड़ा क्या नाम है बच्छे तुम्हारा नहीं मैं बिलावल के साथ हाँ क्या नाम है नाम क्या तुम्हारा मुमद शाराज बताओ भी क्या काम करता है आपका time बचाता है तिक है क्या करता है आपका time बचाता है देखो अगर मैंने यही वाली formatting क्या करनी है इस वाली पर लवस पर करनी है, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, देखना पड़ेगा, इसकी मेने, font size कितना रखा, 28 रखा, तो यहां पर मैं जाता हू, इन दो लवस को select करता हूँ पहले, और यहां पर जाता हूँ, 28 कर देता हूं, 28 कि एक चलो ये हो गया ठीक हो गया ऊसके बाद मैंने देखनाए इसके राइटिंग स्टाइल कोई सा है यहां पर क्या बाद लिखा हुआ यहां पर मैं जाओं गाँ और यहां से लिख भागा बी लिखुंगा आ जाएगा बी देखो आ गया और इंटर कर दूँगा देखो यह वाला style मेरा क्या हो गया select हो गया अच्छा उसके बार इसका color कौन सा है color यहां पर में जाओंगा और यहां से इसका में yellow color ले लूँगा आप देख रहें कितने अधादा time लग रहा है ठीके तो format painter क्या करते हैं को बचाता है like here झाली time को बचाता है मिखाल कि दूबर यही वाली फ़र्मेटिंग इस वाले लफस पर करना चाह रहें आप क्या करें इसको select करें select करें select करने य опас format painter पर आप click करें click करने और आप क्या क्रें जिस पिलापस पर यह वाली format अपने तरियुको जो भी आप देना चाहिएं तयुक अगी उसकी बार दो किको जो कालाइट कर सकते कोई भी होई इसipse गिलाइट कर सकते हैं और लग लग्ति उसके लेकिडियर इसके लिखंग प्रवार be आपको देता है sentence case में क्यों होता है sentence क्यों होता है बताओ भी कासीम very good पहला लफस जो होता है line का sentence का जुमले का वह बड़ा होता है बागी सारे चोटे होते है lower case में क्यों होता है चोटे हो जाते है upper case में सारे बड़े हो जाते है capitalize each word में पेला लफ्स बड़ा हो जाता है किसका हर लफ्स का वेरी गुड और टूगल के इसमें क्या होता है वेरी गुड पेला लफ्स चोटा होता है बार की सारे बड़े हो जाते हैं ठीक हो गया उसके बाद देखे हमने कारता है यहां पर देखें आपके बास क्या है यह डिला के जाता है ए उसको में पर इसपे लिए आ रम्याइटिंग लगाई है यह खूँनगा ने किस लेकिक लिए क्लिक करें तो क्लिक करो था C यहां से आप किसी भी नंबर को नीचे लिख सकते हैं पावर में और किसी भी नंबर को उपर पावर में लिख सकते हैं ठीक है यह तो समझ आगी ना यसे आपने मेत में देखो होगा X की पावर लिखी होती है 2 X की पावर 2 उपर लिखनी है उपर का मतलब क्या होता है इसकी कैटेःगरी हाई ए तो जिसको उपर लिखना चाहते है उसको पहले आप सेलेक्त करें सेलेक्त करने के बाद आप यहां पर देखें यह उपर सुपर स्क्रिप्प बनी भी आरी क्लिक करें तो यह डूपर चला जायेगा ठीके अब यहां पर आते हैं अब में कुछ लिखूँगा ना छोटा लिखा जायेंगा क्यों क्योंकude इस पर सुपर्सक्रिप्ट अन है आपने करना क्या है है यहां से इसको डिलीट करना ए और देखोझ यहां से इस option को आफने ओफ करना है आपने क्लिक करना है अफ हो जाएगा और यहां से आप लिखेंगे एक्स और इसकी पावर अभी आपने टू नीचे लिखनी है ठीके आप पावर आपने यह तू नीचे लिखनी है तो क्या करेंगे इस तू को स्लेक्ट करेंगे स्लेक्ट करने के बाद आपने इसको सब्सक्र कर सकते हैं और इस ट्रैक्स्रू का मतब रहा है था मिने आप को बता है अपके लफ नाप को कार्ड देता है इससे यह नई युजर को पता लगता है पहले यह चीज मुझूद थी लेकिन आप यह चीज मुझूद भून है, लेकिन कटा है इसके बाद बुलिट से क्या करता है, लिस्ट करेंट करते है, जहां से नमर लिस्ट करेंट लेड़ करतेंगे और यहां से आप मल्टी element करेंगे ठीप है जैसे मिसाल की दो आप मुल्टी रेवर लिस्क लेते हैं मैंने यहाँ पर लिखा है MCQs के लिए यह काम आता है MCQs के लिए अब मुझे यह बात बताओ सिरोज इसके मैं ऑप्शन कहां से लिक रहा हूँ इस ऑप्शन ही नहीं आ रहे है कौन सा बटन दबाएंगे भई टेप का अजास समझा रही है ना देखो इसके ऑप्शन लाने के लिए मैं क्या करूंगा यह 2 पर आ गया ना मैंने MCQs नबर 1 के ऑप्शन लिखने टेप दबाऊंगा ऑप्शन A पर चला गया पर इंटर दबाऊंगा ऑप्शन B लिखा फिर दबाया C लिखा फिर D लिखा अब मैंने ऑप्शन नबर 2 पर आ रहा है दूसरा MCQs लिखना है अब क्या करूं तुम बताओ कड़े हो जानाम क्या आपका वाइस पता अब क्या करूं आप्शन नबर 2 लिखना है मैंने टेप दबाऊंगा तो यह तो आगे जा रहा है तो मजीद आप्शन पर जा रहा है मजीद लिस्ट बना रहा है इंटर करूंगा तो यह यह आपकी बुलिट से खतम हो जाएंगी हाँ बई मदसेर सहाँ क्या करें क्या करेंगे вट दबा कर घंके टेप दबाएंगे शिब दबा कर जब अप्शन नुम्बर 2 पर आs जाएमा तो यही चूटी चुटी बात ने में इसलिए यह प्रवाइमन्ट तरह हो आते हैं की इस्केशं पर आन पर स्टायवनत की 여रा हैं अर यह जिर्वे रहुण हैं डिस्टे साथ सही उता हैं इस पर इस पर इस प्रवा गर को तो इस पर इकर आग track को आगे हो रहे हो तो वो डिग्री इंडेंट से आप पीचे इसको लेकर आ सकते हैं और यह आपकी paragraph की spacing की इस भी आप पड़ा था लें के दर्मियान spacing की आप create कर सकते हैं paragraph की शुरू और आफर में भी spacing की आप create कर सकते हैं उसके भाइ स्टाइल्स हम निकल पड़े थे और स्टायल्स, जाँ है इसक ़्यूहाँ है, इसार यह भी सपंगे, यह भी होए इसको बिक्सा सब्सक्राण04 प्शहते हैं, जो कि मैं चाहिए हैं शो में जो जाएंग और आप आरो यह पेंट्केश से भी थोड़ा साइडवास आपके वास अप्षन है कैसे अमिसाल के दूबर देखें आप यहां पर आएं और इस्टैल में आप गे आप गये अपने क्या करना है create style करना, नया style भी बना सकते हैं create style पे जाएंगे, और आप से पूछ रहें कि नाम इसको दे देंगे आप यहां पर लिखते हैं my style, भई मेरा style, ठीक है यह आप लिख सकते हैं, पेरा graph की heading के लिए पेरा graph heading लिख सकते हैं, essay heading लिख सकते हैं, letter heading लिख सकते हैं तो different तरह की style बना सकते हैं, ताकि जब आपको जरूरत हो तो आप just click करें, वो style apply हो जाए, आपको दुबारा कुछ भी form चेंज करने की जरूरत तब ना पड़े ठीक है, जैसे मैंने यहां पर लिख दिया है, जैसे मैं कहता हूँ, essay style के देता हूँ essay heading जब कभी मैं heading, ऐसे की heading लिखूँगा तो मैंने यह वाला style apply कर देना है और इसको यहां से क्या करूँगा, मोडिफाय करूँगा मोडिफाय करने के बाद मैंने styling भी तो देनी इसको नेम आ गया इसका और यहां से देके formatting select कर सकते हैं, कोई भी आप यहां से font select कर लें style यहां से font select कर लें heading कितनी बड़ी होनी चाहिए यहां से bold करना है तो bold करने, italic करना है तो italic भी करने underline करने तो करने, नहीं करना तो छोड़ दें वैसे हैं heading में underline होता है आप underline कर लें उसको और automatic पर चाहिए आपसे font color पूछ रहा है कोई color देना चाहिए color भी आप इसको दे सकते हैं मिसाल की दूर्प मैंने यह color दे दिया और मैं इसको क्या करता हूँ, okay करता हूँ देखो मेरा style के हो गया, वो ready हो गया अपने यहां पर जाता हूँ, देखो मेरा style यहां पर मुझूद होगा यहां पर जाते हैं हम, देखो ऐस style आ रहा है आपके पास तो आपने क्या करना है जब कोभी इसने आपने यह वाली heading यह वाला style किसी को देना हो style पर जाएंगे, click करेंगे यहां पर के हो जाएगा, आपका apply हो जाएगा, ठीक हो गया, उसके बाद देखें, आप जो बने बने style हैं इनको भी modify कर सकते हैं, आप right click करें और modify पर जाके आप different तरह की changes इन में भी कर सकते हैं, अच्छा जी, उसके बाद देखें, editing वाले tools आ रहे हैं, यहां से find हमने पढ़ चुके हैं, find क्या करता है, किसी भी लफ्स को आपकी paragraph में डूण के देता है, मैं click करता हूँ, और यहां से पूछ रहे हैं, क्या find करना चा और यहां से pages पर देखेंगे, तो आपको बता देगा कितने pages पर आ रहे है, assignment भी शायद हमने किया इसका, किया है ना, अच्छा, और headings, ठीक है, कौनसी heading में आ रहा है, इस heading में आ रहा है, बई clear है, उसके बाद देखें, आपकी पस find replace है, replace क्या करेगा, आपकी डूंड़े यहां पर लफ्स को replace करके देगा, news के जरीए से मैं क्या करता हूँ, news को मैं replace करना चाहता हूँ, video से, videos में गया, और मैंने क्या कर दिया, replace कर दिया, replace करूंगा, तो यह क्या हो जाएगा, replace हो जाएगा, replace हो गया, replace हाल करूंगा, हाट जगा पर जो मुझूद होगा, तो वो कि यहां पर मैं अगर आपको दिखा हFr지가 हुआ झाल आप देखर यहां पर क्लिक को लेकर जाओगे तो बिल्कुल यह स्ट्रेयंट बनावार है जैसे में आपको दिखंगे यहां पर लेकर क्लिक आहरहारहे हैं addition तो दो दफ़ा क्लिक करूंगा आपका paragraph select हो जाएगा तीन दफ़ा करूंगा पूरा document select हो जाएगा किस आएँ आपको दिखाता हूँ equal rand rend लिखा और मैंने bracket open close के और अटर कर दिया अब दो को एक दफ़ा क्लिक करूंगा यह line select हो जाएगी जिस line के बार मुझूद है यह भी यह option दे रहा है select tile आप कर सकते हैं और किसी भी object दो select कर सकते हैं और select with similar formatting कर सकते हैं जाएगा आप यहां पर मुझूद हैं आप इसकी इस पर जो formatting होई है और जितनी इससे related formatting मुझूद है सारों को select कर दे तो यहां पर आप आओगे इसकी similar formatting को यह क्या कर देगा select कर देगा फिर देखो यह रहा similar formatting थी नहीं यहां पर देखो इसको भी select किया इसको भी select कर लिया ठीक है तो select आप इस तरह भी इसका इसका इस्तमाल कर सकते हैं clear हो गया भाई हॉम टेप हमने दुबारा revise कर लिया इंसेट पर जाते हैं cover page पढ़ा था हमने नहीं पढ़ा अब देखें अब कोई भी आप document बनाते हैं कासिम तुम्हें नीद आ रही हुझे लग रहा है नीद आ रही है किस-किस को नीद आ रही है समझ आ रही है ना वही कुछ बच्चे नहे थे मैंने का revise कर आदू है ना तो फिर वो जो है ना जैसे ही देखें ये बुक है आपके पास ये बुक नजर आ रही है आपको इस किताब को ये जुम से front वाला पेज होता है ने इसको cover page करते हैं क्या कहते है cover page इसलिए कहा जाता है don't judge a book by its cover ठीक है किसी भी बुक को इसके cover से judge ना करें ठीक है इसी तरह से देखें ये आपको बने-बने cover pages आपको मिल जाएंगे ठीक है मज़ीद आप देख सकते हैं यहां पर आपको यहां पर मिल जाते हैं कुछ भी समझ नहीं आ रहा पिर यहां से बने-बनाएं आप क्या कर सकते हैं यहां से आप ले सकते हैं यहां से आपने लिया और लेने के बाद जहां से आप इसको अपना title दे सकते हैं अपने document के मताबिक जो भी आपको document में MS Word ठीक है यह MS Office लिख दिया आपने और MS Office का subtitle का है क्या पढ़एं MS Word पढ़एं आपने लिख दिया है MS Word ठीक है फिर यहां पर आप से कह रहे हैं कि ऑथर का नाम लिख दे हैं कौन किस पर काम कर रहा है जैसे मैंने लिख दिया author है हमारे अहमारे अहमद भाई और date आपने जिस date में आपने सब्विंट की है और course title के है वो भी आप लिख दें मतलब कि अपने लिहाज से आप कुछ भी कर सकते हैं आपने कुछ यहां पर aid करना है है ना सर्फ लाँ बताओं यहां पर कैसे में कुछ लिखाई लिखूंगा यहां पर लिखाई नहीं जा क्या करऊं टेक्स बुक्स पे एक और option भी है टेक्स बुक्स चलो टेक्स बुक्स के option को गुली मार दो बहुत है लो है ही निव फिर क्या करूं फिर कैसे लिख सकता हूं टेक्स बुक्स हो simple है ना भई मैंने बड़ा इस Canadian差 सरकल बनाका इस में लिखना है फिर क्या करूं है ए राहे हके शहीदो यह तो मैंने बड़ा पुराना उप्शन पढ़ाया वह यारी आप लोगो हाँ भी रुस्तम साब बताओ क्या करूँगा सर्कल में अगर मैंने लिखना है तो क्या करूँ बताओ शबाश हाँ उमेर साब बताएं क्या करें सिंबल कहां गया भाई यहां पर एचा सिंबल में का सिंबल में थोड़ी में देगा हाँ बढ़ी मनसर बताएं जरा वेरी गूड क्या करेंगे शेप में जाएंगे भाई बोला करो बोला करो कॉनफिडेंस से बोला करो ठीके शेप में आप जाएंगे चले गए क्या करेंगे स सबर करो आयागा इसको टेंशन नहीं लो इसको हम यहाँ पर शेय फॉर्मिट पे जाते हैं इसका वार्प टेक्स चेंज कर देते हैं इन फ्रंट ओफ टेक्स करते हैं टोप और टोप एंड बोटम सेंड बेकवर्ट अचे छलें बरहल यह आपने देखें किसी भी शेप में अगर निखना है तो आपसमज़ागों आपने शेप की तो यह थैप करने किया आपका किसी भी शेयप में क्या लिखने तो इसी तरह से देखें आप इंसेट पर अगें जाते हैं अगर आपने क्या करना है मज़ीद इस तरह से वैसे आप खुद भी बना सकते हैं इसको लेकर अगर आपको टाइम अपना बचाना है वक्त बचाना है तो डिफरेंट तरह की टेम्पलेट्स यहां पर मुझूद हैं इसको एदिट गया अपने इसको खतम करना है आप मिसाल की दर बहर कोई दोसे स्टाइल प्रसांदार है तू क्लिक करेंगे आपकी आपकि वर्डिंग्स भी उखराब नहीं की उगी उस्हे वर्डिंग के लिहाज से आपका टेक्स एडजJस्ट हो जाएग उस्य जाएगा, खतम हो जाएगा, उसके बाद एके टेबल पढ़े थे हमने, पेज बेक टो पढ़ लिया ना, यह उमने कर लेटेल में पढ़ा था पढ़ा इसमें कोई उश्यू थी तो नहीं किसी को, आचे टेबल देखते हैं, टेबल देखें, टेबल से आप क्या कर सकते हैं, ए और जाने के बार देखो याहां से आपसे पूछग रहा है number of columns कितने चाहिए आपको मिशाल के साथ मैं कहता हूं मुझे number of column चाहिए 10 और मुझे number of rows कितनी 200 चाहिए 200 क्युक्के प्रिखो column limited आ सकते हैं column छुड़ाई में limited आसकते हैं और में पड़ दो सो रोज आ गए यहां तक ले रहे हैं? आप यहां पर क्या कर सकते हैं? आप लिखते हैं यहां पर जैसे मिशाल के तर अपने लिखा Name Father Name लिखा Tap दबाएंगे आगे चले जाएंगे Next cell में जाने के लिए क्लिए क्लिए Tap दबाएंगे टीक ये बास समझ जा रही है तो इस तरह से मैंने क्या कर लिया है किए को मौडिफाय कर लिए है यहां पर मैं सक मेंस्को सेलیک करता हूँ अब यह मैंसे काम के नहीं ही लाइट पर आता हूँ और डिलीट कॉलम कर देता हूँ ति डिलीट हो गया हूँ ठाहिए भाई बाद समझा रही हैं यहां तक बाद समय रही हैं लिगा यहाँ पर नहीं सकते अंधे हैं और नहीं हों कि एक पाद में समझा गः किसा और ठाहिए और पीज्टे chase this सबूड दीजायन ले लिए चाहिए को अब टेबल डि Alan brillu語 एक jour कन दीजाने यहीं कारओ तो क्या गांगा च लगा में सबॉड आपने बेजावन काष्थ की सबुड़ तोटल रोज आ रहांते हैं, तोटल रोज आपको चाहिए, चाहिएasan नहीं चाहिए, तो आप क्या हो, फटा दो. अब तोटी हो जाहिक का ठैबलो मठो तोटल रो आपको नगो. तोटी हो आहरी तोटल रोज this the trouble. फिर्स्ट कॉलम पर स्टैलिंग चाहिए नहीं चाहिए तो हटा दें चेक चाहिए तो आप लगा दें चाहिए लास्ट कॉलम आपको चाहिए स्टैल वाला चाहिए तो लगा दें चेक नहीं चाहिए तो आप लगा दें बेंडिट कॉलम्स आपको चाहिए तो चेक लगा दें नहीं चाहिए तो आप हटा दें सही है तो डिफरेंट तरह की स्टैलिंग आप कर सकते हैं यहाँ पर शेडिंग मुझूद है कोई भी शेडिंग आप यहाँ से दे सकते है लेकिन आपने टेबल को स्लेक्ट करना है पहले ठीके जिस सेल पर शेडिंग जो देना चाहिए आप दे देँगे अगर आपने पूरे टेबल को देना है यहाँ पर जो यह चार एडु बने वे आ रहे यहाँ पर क्लिक करेंगे पुरा टेबल स्लेक्ट हो जाएगा और यहां से कोई भी shading तो कई भी आप यह पर अपलाय करवा सकते हैं तो तक और है आ जो यह पार रहे हैं तक अज्द कर दूरों किसी यह 訂डिवा summu की जीघित किसी यह बोडर किसी कहते है है किसे कहते हैं साइडों को कहते हैं किनारों को बोर्डर को कहते हैं ठीक है मिसाल के तरब आपने क्या करना है यहां पर आपने इन पर बोर्डर अपलाय करना है ठीक है तो आप क्या करते हैं, यहां पर जाते हैं, इसको select कर लें आप, यहां से border style आप देख लें जो भी आपको चाहिए यह बोडर style चाहिए आपको, अच्छा जी यहां पर आपको pen color जो चाहिए वो color भी आप select कर लें, अच्छा यहां से कितने point की आपको पटी चाहिए, date point की आपको बोडर आजाएगा, ठीक है बास में जारेए, अगर जिसमें भी आपको चाहिए, यहां पर आप जाए, style आपको select हो है, इसको आपने style लगाना है, इधर click करें, style आपने बनाया हो है पहले से, यहां पर जाए और all border करें, all border करेंगे, वही style यहां पर भी apply हो जाएग ठीक है, अब मिसाल की दूर पर यहां पर आपने गए और यहां पर आपने border पेंटर select किया और यहां पर आप click करेंगे, तो वही border आपको यहां पर क्यों हो जाएगा, apply हो जाएगा, ठीक है बास समझा रही है यहां तक, तो देखें, वही आपको border क्यों हो रहा है, यहां प समझारी के नहीं आरी, तो यह आपके पास कुछ options थे आपके टेबल डिजाइन के, अब layout पे बात करते हैं, layout में देखें क्या आपके पास आरहे है, पहले select को option आरहे है, ठीक है, select को option आरहे है, इससे select कर सकते है, एक cell select करना है, आपने, मिसाल की दूर देखें, यहां पर view grid line, यह बड़ा का option है, मिसाल की दूर यहां पर मैं आता हूँ, इस पूरे table को select करता हूँ, देखें, यह plus बना वार है, इसको click किया, click करने के बाद टेबल डिजाइन पे गया, और यहां पर जाने के बाद मैंने कर दिया no border, क्या कर दिया, border सारे मैंने अटा दिया, अब यहां से देखो, मैं जाता हूँ, यहां पर मैं layout पे जाता हूँ, view grid line को अटा देखता हूँ, क्या करता हूँ, grade line के option को off करता हूँ, तो देखो अब यह आपको पता नहीं लग रहा, column यह आपका है के नहीं, यह table है के नहीं, अगर मैं यहां से design भी अटा दूँ, zero कर दू design, ठीक है, तो क्या होगा आपका, simple मैं इसको कर दूँ, इसमें तो border यहां रहे है न, गर यहां से border करते है, no border, इसको मैं select करता हूँ, पूरे को, no border करता हूँ, ठीक है, अब आपको पता नहीं लग रहा है, table है के नहीं, ठीक है, तो यह grade lines क्या करती ही, जब आप border नहीं भ लगाते हैं, तो यह grade line आपको help provide करती है, आपको बताती हैं, आपको यह यहां पर क्या है, यह cell है, यह दूसरा cell है, तीसरा है, चोटा है, पांचवा है, ठीक है, grade line अगर print निकालों को print में नजर नहीं आएंगी, लेकिन आपको table को arrange करने में, table को maintain करने में यह क्या देंग ठीक है, यह option यहां पर भी ब्यार है, draw table पर जाएंगे, और यहां से आप कोई भी table इसला से अपनी मर्जी का draw कर सकते हैं, ठीक है, अपनी मर्जी का table आप क्या कर सकते हैं, draw कर सकते हैं, ठीक है, यहां पर गया है, अपनी मर्जी की width के साथ, अपनी मर्जी की height के साथ table अप को शाल के का में चुपना ट्रो कर सकते हैं का मुझरत रहा है ज़िनों भूए बना है। row table का काम यहा होता आपका ठीक है to hell तो देखें यहां से क्या है onesser Alpha का उसका क्या क्या है कि क्वे याज़ लिखा हो उसको चवय क्या करदेगा ये REEZ करदेगा ठीक हटा डे अट ठीक है आपके table को क्या करदेगा ये Our στο дрask कर देगा तो उसके बार देखें था श्युटा उप्षिन आ रहा रहा है ब्रीट जैसे क्लिक करेंगी तो आपको चार उप्षिन बतायागा आप सल को डिलीट करना चाहरें तो यह जिस सल में मुझूद है उसके सारा कोलम डिलीट हो जाएगा जैसे ज्यूल करता हूं तो कर Z से वापिस आजाएंगे अच्छा उसके बात क्या करेंगे डिलीट रो करेंगे जहां पर मुझूद है वो पूरी रो गाइब हो जाएगी देखें वो रो गाइब हो गई वह अपको फील क्यों नहीं हो रहा होगा ना वो गाइब होगे जो लिखावा था अच्छा जी अच् कश लो अच्छा भ秉 देखें इसको खटम कर लेना टे competitive को कम कर हद है फ कि अबाफ क क्या कि मिश Morocco कर था ऊकर कि लिखें अब भा पर एपके और उपर ठीक है और below का मतलब नीचे मुझे पताओ उपर क्या चीज एड होगी उपर देखो टेबल में होता क्या है rows होती है और column होता है अगर मैं क्यों चीज उपर एड करूंगा इसका मतलब क्या चीज उपर एड होगी उपर row एड होगी ना और left पर एड करूंगा तो इसका मतलब left पर क्या होगा लेट पर row तो नहीं होती क्यों होता है और TCD साइट पर आपके columns होते हैं और उपर नीचे क्या होती है आपकी rows होती है तो देखें insert above का मतलब क्या है कि उपर एक row आपकी एड हो जाएगी देखो इसके उपर एक row एड हो गई ठीक है अब मैं इधर क्लिक करता हूँ और insert below करता हूँ नीचे एक row एड हो जाएगी insert left करता हूँ एक column left side पे एड हो जाएगा ठीक है अब चुँके मैंने बहुत सारा select किया हुँ था देखो ये एक, दो, तीन, चार, पांच लिए ने इसलिए पांच column हो गए तो एक पे मुझूद हूँ insert left करता हूँ, left side पे column हो गए insert right करता हूँ, right side पे column हो जाएगा ठीक है अब उसके बाद देखे हमारे पर एक option है merge cell का क्या आ रहा है जैसे मिसाल के तोर पर इन दोनों cells को में मिलाना चाहरा हूँ ठीक है, तो यहां पर में जाओंगा merge cell कर दूँगा merge का मतब यह दोनों cells क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे ठीक हो गया, उसके बाद split cell का मतब क्या है आप यहां पर मुझूद है, आप इन दोनों को अलग करना चाहरे है, split कर देए तो उसी तरह से क्या हो जाएंगे, आपके split हो जाएंगे ठीक है, एक cell को मजीज cells में भी आप split कर सकता है आपनों मुझूद है, split cell, आपसे क्या कह रहा है, इस cell को किस तरह split करना चाहरे है number of column कितने होने चाहिए इसमे, number of rose कितनी होने चाहिए मैं कहता हूँ, इसमे number of column आप बना दो 3, number of rose बना दो आप 2 ठीक है, तो और इंटर कर दो के तो क्यों हो जाएगा, यह cell में उसी तरह की चीज़ें बन जाएगी देखो, तीन column आपके दो रोज आपकी तो डिफरेंट तरह की styling आप यहां पर क्या कर सकते हैं, चूज कर सकते हैं split table का मतलब क्या है, कि यहां से आपके table को अलग कर देगा, ठीक है, क्या करेगा, यहां से table को अलग कर देगा और जहां पर आप मुझूद है ना, जैसे मिसाल के तरह यहां पर मैं कुछ लिखता हूँ अबर मैंने कुछ लिखा, कुछ भी लिखा और फिर कुछ लिख दिया, ठीक है यहां मर मैंने कुछ लिख दिया और लिखने के बाद मैं यहां पर मुझूद हूँ उस cell पे और यहां से split table करता हूँ तो जहां पर मैं मुझूद होँगा ना, नए table की वो पहली land बन जाएगी, पहली row बन जाएगी, ठीक है देखें, आप यहां पर cursor लेके जाएंगे तो आपको बता भी देगा है split the table into two table, यह क्या करता है, दो tables में आपकी table को तोड़ देता है the current row will become the first row of the new table, जो आपकी current row होती, वो आपके नए table की पहली row बन जाती, ठीक है इसको split करते है, अब देखें, आपका table क्यों हो गया, तोड़ गया, चूँकि हमने बहुत ज़्यादा जी table ली है, यह आपको नीचे अलग होता हो बनाजर आया ठीक है, बात समझा गई, तो यह आपका table अलग हो गया था, और यह अलग होके मेरे खाल में इधर ही mix हो गया, ठीक है बहराल आपको समझ तो आ गया होगा, समझ आ गया ना, देखें निया table है तो उसकी current row जिस पे मुझूद था वो पहली row बन गया देखें, यह आप नजर इंक्रिस कर सकते हैं, यहां से नंबर से कर सकते हैं और यहां पर आएंगे देखें जब यह बना वहार है न यहां से भी आप इसको up, down, increase, decrease कर सकते हैं, यह आपका row गई, ठ्केए यह यह यहां से आपने row को पर नीचे करना है, अब ड़्ाउन करना हैं, यहां से size को आप ड उसके बाद एक आटो फिट करना चाह रहे हैं आटो फिट भी कर सकते हैं वोद ही डांस कर रहे हैं अच्छा वही आटो फिट कॉंटेंट मिसाल के दूब आपने इसको स्लेक्ट किया select करने के बाद अगर आप auto fit content पे करते हैं तो क्यों होगा आपकी लिखाई के मताबिक आपका table खुद बाखुद एडजेस्ट हो जाएगा देखें auto fit इसने कर दिया अचा fit to आप window करते हैं आपकी window के लियाज से table के हो जाएगा खुचत आपके लियाज से अज़ेस्ट हो जाएगा उसके बाद देखें आपकी alignment आ आ आरी है आपके टेक्स्ट की आप different तुरह से अपने text को arrange कर सकते है 對 different तुरह की arrangement है जिस तनह से आप चाहएएं यहां से आप इसको arrange कर सकते हैं तो हो गया अच्छा उसके बार देखें टेक्स्ट की डिरेक्शन है लिए डिरेक्शन भी आप चेंज कर सकते हैं चुम्कि टेबल बहुत बड़ा है तो यह थोड़ा सा यह है रही है थीक है oh different तुरह कि आप arrangement alignment कर सकते है तो यहां से आप टेक्स्स की डिरेक्शन चेंज कर सकते हैं देख रहें है टेक्स्स की डिरेक्शन आपकी चेंज हो गई अमर लगता है रात को फेस्बुक ज्यादा इस्तमाल कि तुमने है अच्छा भई देखें मार्जन का मतब क्या है मार्जन कोन बताएगा कबीर अली बताओ क्या है अब्दुलकबीर मार्जन का मतब क्या होता है कबीर कौन है भई करीम रिस्पॉंस कोई नहीं दे रहा है पतर ही कोई नहीं अच्छा अच्छा हैом benefici wedługoler notamment आपके जो बोर्डरों होते हैं टीक है मेर्डे का चीए निए कुछ मार्जिन कुछ रखते हैं जब पेपर देते हैं कुछ Nun कुछ मार्जिन कुछ रखते हैं क्यूम् जब पेपर के शितर्न कुछным ने हिरें १। Sell Margin आप दे सकते हैं निसाल के तोर पर यहां से यह Margin है ना आ यहां से Start ओर लिकना तो यहां से आप Margin अपने Sell के Select कर सकते हैं ठीक हो गी बात अच्छा उसके बात लिखें यह बड़ा काम का Option है इसलिए मैंने Starting में इसको नहीं पढ़ाया चलते चलते मैंने सारे Option आपको पढ़ाया एंड में इस पर आएंगे देखें यह Option किया है अपने Entries करनी है टेबल में बहुत सारे लोगों की बहुत सारे लोगों की आपने Entries करनी है आपने यहां पर नाम लिख दिया Father Name लिख दिया Class लिख दिया दूसरे पेश पर आपको पता नहीं यहां पर क्या लिखूं यार ठीके पता नहीं लग रहा ना यहां पर Name लिखना था Father Name Grade कहां पर था School कहां पर रिमार्स कहां पर आपको पता नहीं लग रहा तो यहां पर आप इस Option का इस्तेमाल करेंगे यहां पर जाएंगे और यहां पर आप लिखेंगे यहां पर मिसाल की तोर पर यहां पर मैं मुझूद हूँ ठीके जिसको आप Repeat करना चाहता है नहीं जैसे Header है यानि कि Start है आप Starting लाइन पर आजाएं और आने के बाद डेटा में जाएं और लिखें Repeat Headers Row क्या कर देंगे आप Repeat Headers Row पर आप क्लिक करेंगे Option देखो On हो गया ग्रेय हो गया यह और आप देखें अब हर पेज़ पर आपको यह रोज नजर आएंगी अब क्यों नहीं नजर आ रही है क्योंकि हमने Split तो नहीं किया ता चाहिए टेबली अच्छा जी इसको हम स्लेक्ट करते हैं स्लेक्ट करने के बाद डेटा में जाते हैं Repeat Headers Row करते हैं चलें इसको हम नए डोकुमेंट पर लेके जाते हैं और यहां से हम क्या करते हैं यहां से एक हम टेबल क्रिएट करते हैं ठीक है इंसर्ट टेबल करते हैं और यहां पर जाने के बाद हम कहते हैं हमें कॉलम दे दो 10 और रोज हमें दे दो 100 चलो हम 70 कर लेते हैं ठीक है ताकि 2 pages पर हमारे आ जाए ठीक है OK करते हैं यहां पर आने के बाद देखें 2 pages पर हमारे पास आ गया तो यहां पर हम काम करते हैं यहां पर लिखना है start करते हैं एक, दो, तीन, चार, पाँच चलो इसको हम बाकिव डिलीट कर देते हैं लेयाओट पर आते हैं और यहां से हम इसको डिलीट, कॉलम करें रो करें रो करेंगे तो सारा रो डिलीट हो जाएगी ठीक है, हमने करना क्या है? कॉलम डिलीट करना है, ठीक है, कॉलम, डिलीट कॉलम ठीक है, और इसको हम क्या करते हैं fit to window कर देते हैं, हमारे पेज के मताबिक adjust हो जाएगा, अचा भी यहां पर लिखते हैं name, name, father name यह बटाई, cell size पर आके fit to window करेंगे automatically adjust हो जाएगा, father name school school grade के लिए, class के लिए, चलो grade grade class एकी बात है, ठीक है यह आगया हम यहां पर आते हैं और आने के बाद डेटा में जाते हैं, डेटा को जाने के बाद रिपीट headers रोग करते हैं, ठीक है आप यहां पर रिपीट हो रहा है तो हर पेज की यह header पर आपको यह लिखावा नजर आएगा, automatically आपको बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है तो यह सारी की सारी हमारी जो डिसकेशन थी आज की वह हमने क्या पड़ा धाद हमने file पड़ा, home पड़ा, insert table ने पड़ा बहुत है और प्रैक्थिस करें